Hello friends, क्या आप मेरे को सुन पा रहे हैं? Please join the session. Yes, आज का जो डिस्कशन है हमारा वो painting के ऊपर है कि painting के ड्रेसेस को कैसे बूस्टअप किया जा सकता है। painting की ड्रेसेस को बूस्ट, देखिए हाथ मशीन से काम करना बहुत आसान है, लेकिन हाथ से painting करना या हाथ से embroidery करना ये थोड़ा सा मुश्किल रहता है। इसमें क्या है कि आप एक तो मेहनत ज़्यादा लगती है, टाइम ज़्यादा लगता है। एक ड्रेसेस को प्रिपेयर होने में जितना टाइम हाथ से लगेगा उतनी देर में आप मशीन से न जाने कितने डिज़ाइंस जो है तैयार कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये सेशन आप सबके लिए ज़्यादा से ज़्यादा ज्वाइन कीजिए इसको। ज्वाइन करने के बाद आपकी कोई भी क्वेरीज है वो आप मुझे बता सकते हैं, और इसके अलावा अगर आप कुछ जानना चाहते हैं तो उसके लिए भी क्वेश्चंस मुझे बता सकते हैं, बिकॉज आप अगर क्वेश्चन बताएंगे then definitely we can continue our session for painting. Painting का अगर हम बात करें तो ये हमारा एक लेडीज़ ग्रुप है और इसमें डेफिनेटली लेडीज़ ग्रुप में आ, मैं ये चाहती हूँ कि कोई भी अगर painting में थोड़ा भी इंटरेस्टेड है तो वो आ, अपने अलग-अलग एरिया चूज करे। पहले तो हमारा ये जो सेशन है वो स्पेशली मैं ये कहूँगी लेडीज़ के लिए है। ऐसी बात नहीं है कि painting में सिर्फ लेडीज़ का ही इंटरेस्ट होता है, बॉयज़, जेंट्स या किसी भी एज ग्रुप के लोग इस आ, को अपना करियर बना सकते हैं। अगर आप painting को अपना करियर बनाएंगे तो डेफिनेटली यू कैन ग्रो, क्योंकि painting एक ऐसी चीज़ है जो हर किसी को नहीं आ, वो इसमें अपने आप को दक्ष नहीं कर सकता है। सेम यही चीज़ हम कहेंगे कि ये सिर्फ painting से रिलेटेड नहीं है, आपके और प्रोफेशन की भी अगर हम बात करें तो उसमें भी ऐसा ही है। ये कुछ एक आ, हम ये कहेंगे इनेट क्वालिटीज हैं जो हर किसी में नहीं होती हैं। तो painting के लिए यहाँ हम शुरू करने जा रहे हैं कुछ ऐसा जो आ, हमारे इस चैनल को भी एक यूनिक पर्सनैलिटी दे और हमारी जो भी ड्रेसेस डिज़ाइन की जा रही हैं। देखिए यहाँ पे बहुत ज्वाइन कर लिया है चिन्नू सहारन, रितु सहारन, अमित भादु। आपके कोई भी क्वेश्चन हो आप बीच-बीच में पूछ सकते हैं, I will try to explain that. और बनीता मैम भी जल्दी ज्वाइन करेंगी, जो आपको इसमें कोई भी क्वेरीज होंगे वो आंसर देंगे, मैं उसको भी पढ़ के बताऊंगी।
तो मैं बात कर रही थी कि हम लोग इसको किस लेवल पे लेके जा सकते हैं। देखिए, जैसे स्टार्टिंग में अगर हम देखें, हमने एक छोटे सी जगह से इसकी शुरुआत की है और फिर धीरे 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 जब लोगों को painting हाथ से किया हुआ काम पसंद आने लग गया, मशीन से काम करना सिर्फ जल्दबाजी में उस काम को ख़त्म कर देना है, लेकिन painting में इमोशंस डाले जाते हैं। अगर आप अपने फुल ऑफ इमोशन के साथ कोई काम करते हैं तो उसकी एक अलग ही ग्रेस आती है। तो सेम यहाँ पे मैं आपको कहूँगी, आप painting में अपना करियर बना सकते हैं अगर आप में ये इनेट क्वालिटी है जो आपको औरों से यूनिक बनाती है। देखिए, कभी भी कोई भी काम जो सब लोग कर रहे हैं, अगर वही आप करने लग जाएं तो नो डाउट हम ये कहेंगे कि आप उसमें उतना ऊपर ऊंचाइयों पे नहीं पहुंच सकते हैं जितना आप चाहते हैं। लेकिन आप अगर वो काम कर रहे हैं जो सब लोग नहीं कर रहे हैं, सिर्फ कुछ लोग कर रहे हैं, उसमें कुछ ही लोग एक्सपर्ट हैं और उसमें भी painting के बहुत अलग-अलग डिजाइन्स होते हैं। आपको देखना होगा कि painting जो है वो आ, मैंने आपको बहुत तरह की painting पहले ही मैं अपनी वीडियो में एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, जैसे कि ट्राइबल है, आपकी बेल painting, फ्लावर्स, लीव्स के डिज़ाइन थे, मधुबनी painting हमने आ, इसमें पहले ही डिस्कस की थी। तो आपको पहले ये देखना है, मैं ये चाहती हूँ ये एक लेडीज़ का ऐसा ग्रुप बने जिसमें हम लोग फाइनली एक ऐसी प्रैक्टिस तैयार करें जो हमें हमें हमारे डिज़ाइंस को और जो हमारा artist का जो इंटरेस्ट है उसको डेवलप करने का, उसको एकदम बूस्ट करें। इसको बूस्ट करने के लिए हमें एक ग्रुप चाहिए, एक टीम चाहिए। और वो टीम कब काम करेगी? जब उस टीम में अलग-अलग क्वालिटी के सभी लोग होंगे। देखिए, चिन्नू सहारा ने कुछ डिफरेंट कैसे करें, इसमें आपको क्या करना है, पहले मैं आपको बता दूं, अलग-अलग क्वालिटी की मैं बात कर रही हूं। तो painting में हमें चाहिए एक ऐसा मॉडल, सबसे बड़ी बात, एक ऐसा मॉडल चाहिए जो उन ड्रेसेस को पहनकर और एक ऐसी वॉक तैयार करें जो सबसे डिफरेंट लगे। और वो वॉक कैसे तैयार की जा सकती है, आप इसके लिए प्रैक्टिस करो। जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उस वॉक की, then definitely you can get the thing which is really you want. अभी क्या है, ramp walk करने से पहले आपको पहले बहुत प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। इसके लिए आपको आ, बहुत से आइडियाज़ होते हैं, जैसे कि मान लीजिए आपने सिर पे कोई बुक रख लिया है और एक स्ट्रेट लाइन आपके घर में हो, straight line in the sense अगर आपके फ्लोर का डिज़ाइन कुछ टाइल से रिलेटेड है तो आप एक सीधी लाइन चूज कर लीजिए। आपको वो बुक यहाँ पे सिर पे रख के और सीधा मूव करना है। आप देखिए बिना उसको लाइन को नीचे देखे अगर आप सीधा मूव कर रहे हैं देन डेफिनेटली, और फाइनली जब एंड ऑफ द लाइन आप ये देख रहे हैं कि आप उस लाइन पे ही चल रहे हैं, इधर उधर डगमगा नहीं रहे हैं, then you can only perfect for that walk. तो पहली चीज जो मैंने ये कहा है, आ, सरिता बुरिया भी ज्वाइन कर लिया है, हिमांशु ने भी ज्वाइन कर लिया है, आप सबको मैं ये कहूंगी देखिए जो इस ग्रुप में ज्वाइन कर रहे हैं ये हम सब एक टीम हैं और हमें टीम की तरह काम करना है। चीनू ने मैसेज किया था कैसे इम्प्रूवमेंट किए, उसके लिए मैंने ये कहा है कि आपको एक ramp walk के लिए अपने आप को तैयार करना है। पहले आप देखिए आप किस एरिया में फील्ड है, किस एरिया में आप एक्सपर्ट हैं, कौन से फील्ड में आप एक्सपर्ट हैं। पहले आपको क्या देखना है, देखिए painting के लिए एक ramp walk ड्रेस का जो डिजाइन हो चुकी है, लेकिन जब तक वो एक्चुअल में उसको लुक नहीं मिलेगा और वो लुक नहीं दिखाया जाएगा औरों को, तब तक हम ये नहीं कह सकते कि वो ग्रेस जो हमें चाहिए वो मिलेगी। दूसरी चीज इसके अंदर ये होती है कि मान लीजिए आपकी painting ही बहुत अच्छी है, यानी कि हमें ब्रश चलाना बहुत अच्छे से आ रहा है। In the beginning we don't know how to draw design, लेकिन हमें ब्रश चलाना बहुत अच्छे से आ रहा है, हमें उसको पकड़ना बहुत अच्छे से आ रहा है, होल्डिंग बहुत अच्छी सी, इस mean it means you can perfect in painting in the future, only painting you can draw that painting. तो आप अगर आपको लग रहा है कि आप अपनी वॉक परफेक्ट कर सकते हैं तो आप चलने की प्रैक्टिस कीजिए। स्टार्टिंग में आप अपने होम टाउन में जहां पे भी हैं, अगर आप अपने घर में टाइल्स लगी हुई है और उसमें एक लाइन है ऐसी स्ट्रेट, अगर वो नहीं है तो आप मिट्टी से, चौक से या फिर कुछ चूना आता है उससे एक लाइन ड्रॉ कर लीजिए जिस पे आप चल सकें स्मूथली। आपको वो लाइन नहीं देखना है और उस पे चलना है। तो this is the way to make you perfect in ramp walking. तो हमारे जो डिजाइन है हमें फाइनली ऐसा ही है कि ये जो अभी इंडिया में काम चल रहा है इसको इंडिया लेवल पे नहीं, हमें इसे इंटरनेशनली लेके जाना है और इंटरनेशनली लेके जाने के लिए वी नीड अ टीम। अभी मैंने आपको दो चीजें क्लियर की है, एक है ramp walk और दूसरी है ब्रश painting. अगर आप ब्रश होल्डिंग अच्छे से कर रहे हैं तो मतलब आप painting में परफेक्ट है। अब देखिए ब्रश पेंट होल्डिंग करने में अगर आप परफेक्ट हैं तो आप किस तरह से असिस्ट कर सकते हैं इस ग्रुप को। You can join the group. Even description में मैं बहुत बार आपके साथ नंबर शेयर कर करती हूँ, आप उस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, अपनी क्योरीज पूछ सकते हैं। और अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप अगर वो painting में अपना इन्वॉल्वमेंट करेंगे तो डेफिनेटली वो जो टू हैंड्स अभी काम कर रहे हैं वो टेन हैंड्स हो जाएंगे, ट्वेंटी हैंड्स हो जाएंगे, हंड्रेड हैंड्स हो जाएंगे। उससे क्या होगा, जो काम अभी जिस जो स्पीड से चल रहा है वो स्पीड इंक्रीज हो जाएगी। तो ये दो चीजें मैंने आपको बताई है। और तीसरी चीज है कि हमें हमारे बिजनेस को अगर इंटरनेशनली लेके जाना है तो we have to do some advertisement for that. तो अपने लेवल पे हम किस तरह की एडवर्टीजमेंट बनाएं जो उसको एनहेंस कर सकती है। अभी देखिए बहुत से लोगों ने ग्रुप ज्वाइन कर लिया है, आपको मैं फिर कहूंगी, देखिए मैं नाम बताती हूँ, प्रियंका सहारन, हिमांशु सहारन, वेरी गुड, बनीता चौधरी जी बोल रहे हैं वेल डन। तो मैं ये कहूंगी आप एक कुछ भी क्वेश्चन पूछिए, जैसे चीनू सहारन ने ये क्वेश्चन किया था कि कुछ डिफरेंट कैसे करें, तो आप अपने आप को एक मॉडल की तरह तैयार कीजिए। डेफिनेटली अगर आप, अ, बिल्कुल परफेक्ट वहां पे वो दे पा रहे हैं, ड्रेस को एक्सपोजर दे पा रहे हैं, then definitely you can get it और आपको उसके लिए सेलेक्ट किया जा सकता है। और फिर आता है painting में अपने आप को कैसे परफेक्ट करें। और तीसरी चीज, दो चीज मैंने आपके साथ शेयर कर ली। अब तीसरी चीज, अगर आप stitching में परफेक्ट हैं, देखिए suit डिजाइन हो गया है, बन गया है, मैं क्या कर सकता हूं, नीरज सहारन, आप अपनी क्वालिटी पहचानिए पहले कि आप क्या कर सकते हैं। देखिए पहला है ramp walk के लिए मैंने आपको बताया है, दूसरा है painting के लिए मैंने आपको बताया है, और तीसरा जो अब मैं डिस्कस करने जा रही हूँ वो है stitching. अगर आप stitching में परफेक्ट है और आप ऐसा सोच रहे हैं कि मैं अलग-अलग तरह के डिजाइन इसको दे सकती हूँ, क्योंकि stitching भी एक आर्ट है। मैं आपको बता दूं यहाँ पे, अ, जैसे अगर आप stitching अलग-अलग एरिया में कराएंगे, इवन इटसेल्फ इन इंडिया, आप अगर श्री गंगानगर जैसा एक राजस्थान का डिस्ट्रिक्ट है वहां painting करवाते हैं, वो सॉरी stitching करवाते हैं, तो आपको बहुत अच्छे अच्छे stitching के पैटर्न मिल जाएंगे। और वही अगर आप जयपुर जैसे अच्छे मेट्रो सिटी में, इवन मुंबई दिल्ली में भी करवाते हैं, तो वो आपको नहीं मिल पाता है। क्यों नहीं मिल पाता? उसका एक रीजन है कि वहां के जो tailor है वो उस चीज में एक्सपर्ट है, वो थ्रू आउट द ईयर वो पता नहीं कितनी ड्रेसेस ऐसी स्टिच करते हैं और कब से करते आ रहे हैं। तो आप अपने आप को अगर ये मानते हैं आप stitching में परफेक्ट हैं, तो आप stitching का जॉब भी चूज कर सकते हैं। तो painting फाइनली ड्रेस को बनाने के लिए हमने बहुत सी चीजें यूज करी हैं, उसमें आपकी ये painting आ गई। मुझे भी आउट ऑफ इंडिया कुछ काम है, नीरज सहारन। अभी आउट ऑफ इंडिया आपका क्या काम है मुझे नहीं पता, लेकिन अगर है तो बहुत अच्छी बात है। देखिए कोई भी चीज है उसको अगर हम ब्रॉड व्यू में देखें, इन द सेंस अगर बात करें कि कोई भी एक पर्टिकुलर छोटी सी जगह से शुरू हुआ है और वो एक ब्रॉड एरिया में स्प्रेड हो रहा है, then definitely you can get the good quality of that. कि आउट ऑफ दैट जो बहुत सारी चीजें इंडिया में और इंडिया के बाहर चल रही है, आप अगर वहां से निकल पा रहे हैं, आप उस एक जो सर्कल है उसको तोड़ पा रहे हैं, then definitely you can say you can stand over there. आप उन हाई क्वालिटीज के जो painting हैं या आर्ट हैं उसके अंदर आप अपने आप को कहीं ना कहीं स्टैंड कर सकते हैं।
इसलिए ही आपने वो सर्कल तोड़ा है। अगर वो सर्कल आप नहीं तोड़ पाएँगे तो डेफिनेटली अभी कुछ कमी है, अभी हमें और थोड़ा सा इम्प्रूव करना है। और अगर हम बात करें कि जैसे स्टाइलिश ड्रेस दो जो हम डिजाइन कर रहे हैं, अभी जो painting है वो suit, साड़ी, plazzo और t-shirts पे भी painting होती है। इसके अलावा इसको भी हमें और थोड़ा सा ब्रॉड अगर देखें तो कोई भी जो party wear dresses हैं, स्टाइलिश ड्रेसेस हैं, उनके ऊपर painting और embroidery के अलग-अलग डिजाइन कर सकते हैं, जिससे हमारा चैनल बूस्ट हो। अभी देखिए क्वेश्चन मेरे पास कुछ इस तरह के आए हैं कि आ, क्या करना चाहिए, वेरी गुड, लेकिन आप ये देखिए क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, इससे कोई बहुत ज़्यादा इशू नहीं है। आप सिर्फ ये देखिए आप कौन से एरिया में अपने एक्सपर्ट हैं, उसमें अपनी एक्सपर्टीज को फाइंड आउट कीजिए एंड फाइनली you get कि आप उसको धीरे धीरे प्रैक्टिस करके और उसे इम्प्रूव कर रहे हैं। तो practice makes a man perfect. अभी अगर हम डिजाइन्स की कुछ और बात करें तो आ, मेरी आप वीडियो देखेंगे तो उसमें आप डिजाइन्स की सारे जो इश्यूज इमेजेस हैं वो सारी आपको वहाँ शो हो जाएगी। आ, और मेरे पास अभी कोई क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं। देखिए हम ये डिस्कशन के लिए मैंने ये टॉपिक शुरू किया है, आप अपने पॉइंट रखिए, मैं आपको डेफिनेटली उसका रिप्लाई दूंगी। कोई क्वेश्चन इस समय आ नहीं रहा है। हिमांशु सारण ने ज्वाइन किया हुआ है, प्रियंका सारण, बनीता चौधरी, चिन्नू मैडम, सरिता बूढ़िया, वेरी गुड, आप सब हैं यहाँ पे इसमें लाइव सेशन में। लेकिन मैं चाहती हूँ कि आप थोड़ा सा एक्टिवली पार्ट लीजिए इसमें, तभी हम ये डिस्कस अच्छे से कर पाएंगे। हाय हाय हेलो एवरीवन। और आप बताइए कुछ और क्वेश्चंस आप पूछना चाहते हैं तो मैंने आपको देखिए बता दिया, आप अपने एरिया सेलेक्ट कर सकते हैं टीम के अकॉर्डिंग। अगर आप अपने आप को ramp walk के अकॉर्डिंग परफेक्ट मान रहे हैं तो आपको उसके लिए प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। आप tailor के लिए मान रहे हैं कि आप बहुत अच्छी stitching कर सकते हैं तो आपको उस एरिया में अपने आप को करना पड़ेगा। और अगर आप painting में अपने आप को थोड़ा सा एक्सपर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं तो उसमें आप प्रैक्टिस करके जुड़ सकते हैं हमारी टीम के साथ। और ये टीम वर्क तभी इफेक्टिव होगा जब बहुत ही हाई क्वालिटी के जो एक्सपर्ट पीपल हैं वो हमारी टीम में शामिल हों। जी हाँ, इसके लिए सबसे अच्छा तरीका यही रहेगा कि आप ज्वाइन करें सेशन को और अपने क्वेश्चन रेज करें। कमेंट सेक्शन में भी आप मेरे को कमेंट करके अपने क्वेश्चंस बता सकते हैं।
क्या मैं ब्रश आर्ट को ज्वाइन कर सकता हूँ, कर सकती हूँ? चीनू सारन जी हाँ, आप ज्वाइन कर सकते हैं। ब्रश आर्ट को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए आपको थोड़ी सी पहले देखना पड़ेगा कि जहाँ आप ज्वाइन कर रहे हैं उनका खुद का लेवल पहले किस तरह का है। आप हर कहीं नहीं ज्वाइन कर ले, इसके लिए आपको पहले मेरी सारी वीडियो है वो देखनी है और फिर उसके बाद आपको सिलेक्ट करना है कि कौन सा डिज़ाइन आपको सीखना है। आप सारी painting एक साथ नहीं सीख सकते हैं। अगर आपको ट्राइबल सीखना है तो आप वहाँ से शुरू कीजिए। अगर आप सबसे इजी अगर हम बात करें तो पहले आप सिंपल इजी बेल painting का डिज़ाइन शुरू कर सकते हैं। फिर आया ramp walk क्या है। देखिए आप मॉडल जो नहीं आ, उस पे स्टेज पे वॉक करते हैं और ड्रेसेस के जो बहुत हैवी हाई क्वालिटी के डिज़ाइंस होते हैं उनको पहनकर और वो स्टेज पे वॉक करते हैं, जिससे क्या होता है वो फाइनली उस स्टेज पे जो ramp walk होती है वो वो वॉक उस ड्रेस को एक्सपोज करती है कि ये ड्रेस है, ऐसे डिजाइन की गई है। वो ramp walk हो जाने के बाद में उस ड्रेस की जो क्वालिटी है, प्राइस है, वो बहुत ही हो जाते हैं। आप इंटरनेट पे देख सकते हैं, ramp walk की वीडियोस देख सकते हैं, उससे पता चल जाएगा आपको कि ramp walk क्या होती है। आपको एक स्ट्रेट डायरेक्शन में चलना है और वो ड्रेस जो आप पहन रहे हैं उसको एडवर्टाइज करने का एक तरीका है ये बेसिकली। तो I think आपका क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा कि ramp walk क्या होती है। स्टेज पर जिस तरह से मॉडल चलते हैं और वो जो ड्रेस उन्होंने पहनी होती है, मेनली जो फोकस है वो उस ड्रेस का होता है। Alpha gamer hi hi everybody, आप जो ज्वाइन कर रहे हैं उन सभी के लिए हेलो। मैं आपसे ये कहूँगी अगर हमारे इस सेशन को और आगे बढ़ाना है तो आप मुझसे क्वेश्चन रेज कीजिए, मैं डेफिनेटली आपके क्वेश्चन का आंसर दूंगी। painting में हमने बात कर ही ली थी कि तीन चार चीजें हैं, तीन चार क्वालिटीज हैं, वो अगर आप अपनी इम्प्रूव करते हैं तो डेफिनेटली आप हमारे टीम के साथ जुड़कर और एक अच्छा रिस्पॉन्स दे सकते हैं, हमारे काम को और थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। इसकी स्पीड बढ़ाने के लिए हमें कुछ ऐसे हेल्प करने के लिए चाहिए जो एकदम फिक्स तरीके से उसे डिज़ाइन कर सकें, स्टिच कर सकें एंड then advertisement करने के लिए भी अगर कोई अपने आप को एबल मानता है कि या मानते हैं कि कर सकते हैं तो वो एडवर्टीजमेंट भी कर सकते हैं इसमें। क्या आप मुझे एज अ मॉडल चूज कर सकते हैं? अल्फा गेमर, डेफिनेटली अल्फा, आप डिस्क्रिप्शन में मैं जो कॉन्टैक्ट नंबर दूंगी आप उस नंबर पे कॉल करना, और उसके लिए पहले आपको एक दो वीडियो अपनी सेंड करनी पड़ेगी। अगर आप उस वीडियो को, उसमें हमें लग रहा है कि आप एज अ ramp walk सही कर सकते हैं, वो ramp walk आप अपने घर में कीजिए, बाहर आउटफील्ड में कीजिए, कैसे भी जो ramp walk, I mean जो एक रैंप के लिए तैयार की गई वॉक है, अगर वो उस तरह की वॉक आएगी तो डेफिनेटली आपको उस वॉक के लिए तैयार किया जा सकता है। और, और क्वेश्चन पूछिए आप, कोई और क्वेश्चन और क्वेरीज अगर आपकी है तो, क्योंकि मैं इन स्टार्टिंग आपको मैंने कैटेगरीज बता दी है। आप अपने आप को painting में एक्सपर्ट मानते हैं तो आप painting के लिए जा सकते हैं, then stitching के लिए एंड then walking के लिए। ये बेसिकली तीन चीजें तो हैं, और चौथी एडवर्टीजमेंट है। अगर आप वो भी चाहते हैं, उसके लिए जुड़ना चाहते हैं इंटरनेशनली, अगर आपका स्प्रेड है मार्केट के अंदर थोड़ा बहुत भी, तो आप उसके लिए भी ज्वाइन कर सकते हैं। Because team जब एक साथ काम करेगी, ramp walk in simple sense cat walk. अच्छा, ये अमित भादु का मैसेज आया है कि ramp walk को कैट वॉक भी बोलते हैं। आप अब कैट वॉक है तो आप कैट को ही देख लीजिए वो किस तरह से वॉक करती है, ऐसा नहीं है, आप देख सकते हैं वैसे डेफिनेटली, लेकिन मेन बेसिकली जो चीज है वो यही है, उसकी एक प्रैक्टिस होती है। एक आप स्ट्रेट लाइन बनाइए, उस पर आपको चलना है, सिर पे आपको कुछ आ, एक बुक रख लीजिए, अगर मतलब आप अपनी वॉक खत्म करते हैं तब तक वो बुक भी नहीं गिरनी चाहिए, और जिस लाइन पे आप चल रहे हैं वो लाइन भी आपकी इधर उधर नहीं होनी चाहिए, यानी कि आप उस लाइन से इधर उधर नहीं होने चाहिए। At, at the end of uh, that particular finishing of that line, then you have to find कि आप एंड पॉइंट पे उसी लाइन पे हैं, आप कहीं इधर उधर तो नहीं आ गए हैं। ये बहुत टफ है, इतना इजी नहीं है जितना हम बात कर रहे हैं कि ramp walk एक छोटा सा वर्ड है और इतने से में काम हो जाएगा, ऐसा नहीं है। इसके लिए बहुत प्रैक्टिस करनी पड़ती है। और हमारा जो मोटो है वो यही है कि हमारी जो पेंट की हुई ड्रेसेस हैं उनको फाइनली ramp walk के लिए एज अ मॉडल तैयार करके वहां लेकर जाना और इस जो painting है उसे स्प्रेड करना पूरे वर्ल्ड में। It doesn't mean कि आप अपनी painting को सिर्फ इंडिया में ही रखें। और क्वेश्चन पूछिए आप मेरे से। You always give good information Himanshu Sharan, very good. लेकिन हिमांशु पहले आप कोई क्वेश्चन पूछिए। I know आप मेरी अगर सिर्फ तारीफ ही तारीफ करेंगे then how do I know कि आप चाहते क्या हैं, किस तरह का आप इसके अंदर इन्वॉल्वमेंट कर सकते हैं। देखिए एक्टिव सेशन में आप मेरे जितने भी व्यूअर हैं they all are my team. मैं ये चाहती हूँ कि आप किसी भी तरीके से अगर आप मेरे से क्वेश्चन भी पूछ रहे हैं, आप मेरे डाउट्स मतलब आप मेरी अगर प्रशंसा करने की जगह अगर आप बुराई भी करेंगे तो मुझे बुरा नहीं लगेगा, लेकिन आप बताइए मुझे, because बताने से ही मुझे अपनी जो नहीं है क्वालिटी उसको इम्प्रूव करने का मौका मिलेगा, और जो है वो तो आप देख ही रहे हैं।
और कोई क्वेश्चन अगर आप पूछना चाहते हैं तो वो पूछ सकते हैं, बिकॉज ये सेशन मैं सिर्फ आप लोगों से एक्टिवली जुड़ने के लिए ये इस तरह का सेशन रखती हूँ, ताकि इस लाइव चैटिंग में हम एक दूसरे से जुड़े रहें और कोई भी क्वेश्चंस, कोई भी क्वेरीज अगर painting से रिलेटेड होती है वो आप इस लाइव चैटिंग में मेरे से पूछ लें। एकदम फ्री हैं आप इस सेशन में मेरे साथ जुड़ने के लिए, मुझसे बात करने के लिए, अपने क्वेश्चंस यहाँ पर बताने के लिए। क्या ramp walk सिर्फ गर्ल्स करती हैं या बॉयज भी कर सकते हैं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। जी नहीं, सिर्फ गर्ल्स ही नहीं करती हैं, बॉयज भी करते हैं। आप एक बार मॉडल देखिए, मॉडल गर्ल्स भी होती हैं, बॉयज भी होते हैं। तो वो मॉडल जब हैं तो वो मॉडलिंग करेंगे, उस दौरान ramp walk एक इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है उसका। पहले उनका चलने का स्टाइल देखिए, यहाँ पे ramp walk में सिर्फ आपका चलने का स्टाइल इंक्लूड नहीं होता है, आपके हाथों की मूवमेंट, आप चलो खाना खा रहे हैं देन आपका जो हैबिट है, ईटिंग हैबिट्स है, it's also include in that, जो आपको अपनी सिंपल पर्सनैलिटी से एक यूनिक पर्सनैलिटी बनाती है। एक मॉडल के लिए सारी चीजें डिफरेंट होती है, walking style, talking style, eating style, everything, speaking style, you have to learn everything. उसके बाद में ही आप, और मेन चीज आपका जो फेस है, आप कैसे भी दिखते हो, लेकिन अगर आप मॉडलिंग करने लग गए हैं, आप ramp walk के लिए जा रहे हैं, then it should be very impressive. और वो इम्प्रेसिव बनाया जाता है, वो होता नहीं है, और उसको बनाने के लिए भी बहुत सी क्लासेस पहले लेनी पड़ती हैं, and then you can finally get it कि किस तरह से वो जो ramp walk के लिए आप प्रिपेयर होते हैं उसके लिए की गई एक पूरी मेहनत पहले लगती है। तो आपका क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा, बॉयज भी कर सकते हैं, ये सिर्फ गर्ल्स का नहीं है। और कोई क्वेश्चन अगर पूछना चाहते हैं तो पूछिए मुझसे, because I am here for only giving you the answer of your question. हाँ, और मेरे पास इस तरह का कोई क्वेश्चन आ नहीं रहा है, आप बता सकते हैं क्या आप सॉरी ramp walk के लिए एज ग्रुप क्या है, आप क्या मॉडल ढूंढ रहे हो? डेफिनेटली अभिलाषा मीना का मैसेज आया है, हम मॉडल ढूंढ रहे हैं। इसमें मॉडल भी हमें चाहिए, painting के लिए भी हमें चाहिए। अगर किसी की बहुत अच्छी painting है तो वो भी हमारे ग्रुप में जुड़ सकते हैं, ड्रेसेस के ऑर्डर ले सकते हैं, ड्रेस तैयार करके भेज सकते हैं। और जो मॉडल है तो मॉडल के लिए आप पहला पहले जो मैंने डिस्क्रिप्शन में नंबर दिए हैं, आप उस पर व्हाट्सअप करके अपनी वीडियो भेज सकते हैं। अगर आप वो वीडियो अच्छा लगेगा then definitely we can choose that. हम फैब्रिक painting को एक बड़ी टीम के रिप्रेजेंट काम चाहते हैं। जी हाँ, ये painting का जो काम है, बनीता मैडम का मैसेज आया है, जो हमारी इस पूरी painting के artist हैं, painting बनाते हैं, उनके मैसेज आए हैं कि हमें एक टीम तैयार करनी है और वो बहुत बड़ी टीम जिसमें अलग अलग कैटेगरीज हैं। आप किसमें फील्ड हैं, देख किसमें एक्सपर्ट हैं। देखिए मॉडलिंग के लिए बहुत सारी चीजें होती हैं। अगर आप idea maker हैं, यस idea maker हैं, और तब भी आप इसके अंदर जुड़ सकते हैं। Idea maker in the sense कि हमें जो डिजाइन बनाना है वो किस तरह का होना चाहिए। अभी हम क्या कर रहे हैं, आपकी इमेजिनेशन के अकॉर्डिंग आप हमें भेजिए design, then we will paint it. लेकिन अगर आप खुद एक idea maker हैं तो आप उसमें हमारे साथ ऐड हो सकते हैं। Please tell me the age group for ramp walk. देखिए ramp walk के लिए एज सच कोई एज नहीं है, लेकिन अगर आपका 18 इयर्स है, 18 इयर्स टू 30 ईयर बहुत अच्छा है। ये अगर आपने पहले से मॉडलिंग किया हो तो आप 35, 37 तक भी कर सकते हैं। It depends on कि अगर आपकी क्वालिटी बहुत, अभी देखिए painting की कोई एज है कोई नहीं है। अगर आप एक्सपर्ट हैं तो आपको कोई नहीं देखता, painting को देखता है। अगर आप एक्सपर्ट हैं तो आपकी वॉकिंग को देखेंगे, आपकी एज को नहीं देखेंगे। तो अगर आप 37 तक भी हैं तो चलेगा, लेकिन it depends कि आपने पहले से मॉडलिंग में कुछ काम किया हुआ है या नहीं किया हुआ है। बनीता मैम का मैसेज यहाँ पढ़ लिया होगा आपने कि हम एक बड़ी टीम चाह रहे हैं इसको रिप्रेजेंट करने के लिए। डेफिनेटली अगर ये जो बड़ी टीम हमारे साथ जुड़ जाएगी एक बार, तो ये काम हमारा थोड़ा सा जिस जिसे बूस्ट होने में टाइम लग रहा है उसको एक गति मिल जाएगी, एक स्पीड मिल जाएगी। इसलिए हम मॉडल भी देख रहे हैं, tailor भी देख रहे हैं, idea maker भी देख रहे हैं और painting करने के लिए कुछ अच्छे artist भी ढूंढ रहे हैं। तो आपका जिस जिस इनमें से ऐसे आपको लग रहा है कि हमारे ड्रेसेस के अकॉर्डिंग आप कहीं पे भी सेट हो रहे हैं तो आप फोन करके बता सकते हैं और आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ। डेफिनेटली स्टार्टिंग में थोड़ा प्रॉब्लम आता है, लेकिन जैसे ये सेट हो जाएगा then we will definitely do work from anywhere. It doesn't mean कि जहां पर ये रियल में uh, काम है आप वहां पहुंचे, नहीं, ऐसा कुछ जरूरी नहीं है। अगर आप बहुत अच्छे painting करते हैं और आपको उसकी एडवर्टीजमेंट नहीं हो रही है तो आप यहाँ पे एडवर्टीजमेंट का एक मेरा है, ये मैं जो भी ड्रेस डिजाइन होती है हैंड टू हैंड बता देती हूँ आपको। लेकिन इसके अलावा अगर ऐसा प्लेटफॉर्म आपको नहीं मिल रहा है तो आप हमारी टीम के साथ जुड़ सकते हैं। ramp walk इंडिया में होती है क्या? हाँ जी, इंडिया में भी होती है ramp walk, हर जगह होती है। अगर आप देखेंगे कि मॉडलिंग है, छोटे छोटे बच्चे भी मॉडलिंग में आते हैं। अगर आप मतलब ठीक है वो ramp walk नहीं हो रही है उनकी, अलग से फैशन डिजाइनिंग का कुछ होता है, लेकिन हमारा जो है वो बेसिकली 18 ईयर अबव का ही प्लान है अभी। और ramp walk इंडिया में भी होती है, हर जगह होती है ramp walk. छोटी छोटी सिटीज जो होगी ना, थोड़ा सा अभी आप एक स्टेट ले लेते हैं, राजस्थान का कोई भी स्टेट है उसकी कैपिटल सिटी में डेफिनेटली ऑर्गेनाइज होता है।
तो हमें ये ramp walk तक पहुंचाना है। अभी हमें कहाँ ramp walk हो रही है वहां नहीं जाना है, उसके लिए हमें पहले ऐसे फाइंड आउट करना who is the best for that. अगर कोई भी ऐसा है जो ऑलरेडी थोड़ी बहुत मॉडलिंग कर चुके हैं तो वो इसमें ऐड हो सकते हैं, जुड़ सकते हैं और ड्रेसेस को वॉकिंग करके और आगे पहुंचा सकते हैं। और कोई क्वेश्चन आपके होंगे इससे रिलेटेड तो आप पूछ सकते हैं, क्योंकि इन सब में से मुझे अभी तक ramp walk के ही ज्यादा क्वेश्चन मिल रहे हैं। देखिए ramp walk आपको ऐसे बहुत थोड़ा सा वो लग रहा है, एकदम आ, बिल्कुल सेलिब्रिटी टाइप का लग रहा है, जिससे आप ऐसे सोचेंगे कि जो मूवीज में जैसा होता है उस तरह से हो जाएगा, एकदम आप एक्टर बन जाओगे, वो वाली चीज नहीं है। हमें हमारा ये काम है, इसको बढ़ाना है और इसे फाइनली ramp walk तक लेके जाना है। तो अभी ये नहीं पहुंचा है। आप इसके अलावा कुछ और देखिए, कोई मुझे painting का एक भी नहीं मिला जिसकी painting बहुत अच्छी हो। अगर थोड़ा सा भी painting में सपोर्ट मिलना सबसे ज्यादा जरूरी है। देखिए अभी क्यों सबसे ज्यादा जरूरी है painting में, क्योंकि ऑर्डर्स बहुत ज्यादा हैं और painting करने के लिए हाथ बहुत कम है, और जैसे जैसे ये ज्यादा जुड़ेंगे इसमें painting के लिए हमारे हैंड्स बढ़ जाएंगे, देन डेफिनेटली ये काम आधे से ज्यादा तो अपने आप ही पूरा हो जाएगा। तो अगर किसी की painting बहुत अच्छी है तो वो अपना नाम बताएं और इसमें आके आप ट्रेनिंग ले सकते हैं, थोड़ा सा ट्यूटोरियल मेरा देख के प्रैक्टिस कर सकते हैं, या फिर आप अगर जो मैंने नंबर दिए हैं उनसे कांटेक्ट कीजिए। अगर आसपास एरिया में है तो आप वहां पहुंच कर भी painting कर सकते हैं, अपनी स्टार्ट कर सकते हैं। स्टार्टिंग में आप painting सीखिए पहले, और painting सीखने के बाद में जब artist को, हमारे बनीता मैम को जब लगेगा कि you are perfect in that, then definitely you will get order also. Even हम इंडिया से ही शुरुआत करेंगे। हाँ जी, इंडिया से ही शुरुआत करेंगे। वनीता मैडम का यही मैसेज है कि इंडिया से ही शुरुआत करेंगे। इंडिया में तो ऑलरेडी बहुत सी जगह पे ये चल रहा है और हमारे कुछ कॉन्टेक्ट्स हैं बाहर की कंट्रीज में भी, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया है, मॉरिशस है, कनाडा है, वहाँ उन कॉन्टेक्ट्स के जरिए हम अपने ड्रेसेस को पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, जिससे यहाँ ही नहीं बल्कि वहाँ अदर कंट्रीज में भी इस काम को आ, देखा जाए। देखिए वैसे तो painting एक ऐसी चीज है जो आ, बहुत ही मतलब एकदम यूनिक अपने आप में आइडेंटिटी रखती है। किस तरह से आप देखेंगे कि बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको painting में इतना इंटरेस्ट होता है कि कैसी भी painting हो, कितनी भी एक्सपेंसिव painting हो, they have to buy anyhow. तो उसी तरह से हाथ से painting करके हैंग करना, कहीं पे बड़े बड़े रेस्टोरेंट में लगाना, या फिर जो भी यहाँ पे बड़े एंटरप्रेन्योर है वो अपने घर पे लगाते हैं अपने, और जो ऑफिस है, प्लेसेस, अदर प्लेसेस हैं, वहां पे लगाते हैं। लेकिन इस तरह की painting को कपड़े पे डिजाइन करना, यानी कि जो आप आउटफिट्स पहन रहे हैं, जो आपके आउटफिट है उन पे इसको डिजाइन करना, ये थोड़ा सा सोचने में भी हैवी लगता है कि कितनी ड्रेसें बनाएंगे, कितनी painting करेंगे। ऐसा नहीं है, अगर आपको कुछ अलग चीज मिलेगा तो डेफिनेटली कुछ ऐसे सीकर्स भी मिल जाते हैं जिन्हें एक क्रेज होता है उस चीज का कि ड्रेस पहननी है तो इसी तरह की पहननी है, ड्रेस पहननी है तो हाथ से बनी हुई पहननी है। अगर हम थोड़ा सा पुराने टाइम में जाएं, देखिए हमारा हैंडलूम का बिजनेस था, खादी का बिजनेस था, लेकिन धीरे धीरे जैसे फॉरेन की कंपनीज यहाँ पे आई और उन्होंने मशीन मेड चीजें यहाँ पे बनानी शुरू कर दी और वो थोड़ा सस्ते दामों में हमें मिलने लग गई, थोड़ा रेट उनके कम थे तो हम उसकी तरफ भागने लग गए। लेकिन आज भी हमारे हाथ से बने हुई जो भी चीजें हैं उनकी कोई बराबरी नहीं है। जी हाँ, आप कुछ भी देख लीजिए, कपड़े के मामले में टेक्सटाइल्स इंडस्ट्रीज है, अपने ये यूटेंसिल्स की अगर हम बात करें, जहाँ पे आपको हाथ से किया हुआ काम मिलेगा वो एकदम बिल्कुल अलग लुक देता है। देखिए अभी इनका फिर मैसेज आया, ramp walk के लिए बॉडी बिल्डिंग इंपॉर्टेंट है क्या? डेफिनेटली आपका लुक अगर अच्छा होगा तो ही आप ramp walk के लिए सेलेक्ट हो सकते हैं। बॉडी इन द सेंस ऐसा नहीं है कि आप बहुत ज्यादा उसमें जिम में या एक्सरसाइज में, देखिए एक ये डेली रूटीन है। आज के टाइम में हर एक आदमी को अपने डेली रूटीन्स के हिसाब से कुछ तो फिजिकल फिटनेस के लिए करना ही पड़ता है। तो क्या फैट लोग ramp walk कर सकते हैं? आप खुद सोचिए, आप ये इस क्वेश्चन का आंसर तो आपके क्वेश्चन में ही है। आप खुद सोचिए कि अगर आप रैंप वॉकिंग देख रहे हैं या आप किसी को टीवी पे देख रहे हैं या कोई ऐसे सोशल मीडिया पे देख रहे हैं, अगर वो मतलब किसी चीज के लिए जो सुंदर लगने के लिए बनाया गया है तो उसमें सुंदर जो लगेगा वही दिखेगा। अगर आप ऐसा किसी भी को भी वहां पे वो ड्रेसेस पहना के और चलाओगे तो I don't think it gives a great look to you. Interesting, तो वो इंटरेस्टिंग लुक ही नहीं अगर मिलेगा तो फिर किस तरह से वो करेंगे। फैट इन द सेंस कितना फैट हो रहा है वो, और ये फैट इट्स अ ओबेसिटी, ये itself it a kind of a disease. अगर आप बहुत ज्यादा मोटे हैं तो वो डिजीज का ही एक पार्ट है। तो पहले आपको फिट होना है उसके लिए। अगर आप फिजिकली फिट हैं तभी आप मेंटली फिट हैं, और अगर आप मेंटली फिट हैं तभी आप जो काम कर रहे हैं उसमें हंड्रेड परसेंट ध्यान लगा सकते हैं। तो बेसिकली पहली चीज है ये मैं कहूंगी स्ट्रिक्ट फॉरवर्ड, फैट अगर बहुत ज्यादा है तो आप ramp walk नहीं कर सकते हैं। Sorry for that.
थोड़ी सी निराशा हुई होगी, आप मुझे नहीं पता आपका फिजिकल किस तरह का होगा, लेकिन फिर भी मैं ये कहूँगी कि पहले आपको फिट होना पड़ेगा। देखिए सब लोगों को मॉडलिंग में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आ रहा है, मैं ढूंढना चाह रही थी जिसकी painting बहुत अच्छी है, मुझे वो हेल्पिंग हैंड मिले, लेकिन यहाँ painting के लिए कोई भी नहीं मिला है। अगर painting अच्छी होगी देन डेफिनेटली हमारा काम बूस्ट होगा और ड्रेसेस को पहनने के लिए मॉडल डेफिनेटली अगर अच्छे हैं तो वो ड्रेसेस का लुक अच्छा होगा, उसे एक्सपोजर अच्छा मिलेगा और एडवर्टीजमेंट अच्छी हो जाएगी, जिससे इसकी ग्रोथ होगी अपने आप। और कोई क्वेश्चन आप पूछना चाहते हैं तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, इस ड्रेसेस से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आप पूछिए। I am here only to give you the answer. और बताइए आप कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरीज। ramp walk के अलावा मुझे आप stitching का और painting का बताइए, idea maker बताइए। किसी ने भी idea maker का क्वेश्चन नहीं पूछा। I have to learn painting alpha gamer. अच्छा, आप painting सीखना चाहते हैं तो आपको पहले तो वो वीडियो देखनी पड़ेगी, मेरी ट्यूटोरियल सारी, उस वीडियो को देखिए और फिर खुद कोशिश कीजिए उस painting को ड्रॉ करने की। अगर उस painting सॉरी वीडियो से आपको नहीं समझ में आता है तो आप तुरंत डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर दिया गया है उस पर कॉल करके उसको ऐड कर लीजिए अपनी लिस्ट में, और जहां आपको प्रॉब्लम आती है उस नंबर पे कॉल करके आप पूछ सकते हैं कि किस तरह से कहाँ पे आपकी मिस्टेक हो रही है और कहाँ उसे इम्प्रूव किया जा सकता है। और हाँ, जो डिजाइन आप बना रहे हैं, पहली painting आप शेयर कीजिए पहली व्हाट्सएप नंबर पे। अगर वो पहली painting आपने शेयर कर दी, उसके बाद आप दो तीन painting खुद बनाकर फोर्थ और फिफ्थ painting शेयर कीजिए, जिससे धीरे-धीरे पता चलेगा क्या रियल में आपकी painting इंप्रूव हो रही है या आप वही हैं जहां से आपने शुरुआत की थी। आपको painting के लिए कलर्स का पता करना है, वो भी आप नंबर पे जो कॉल करेंगे वहां आपको हर तरह की इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। और फिर उसके बाद आपको उसमें कितना रेशो में डिल्यूशन करना है वो भी वहां सीखना पड़ेगा। और उसके बाद फाइनली कौन से ब्रश आपको परचेज करने हैं और फिर फैब्रिक कौन सा होगा। और फिर थ्री डी के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज जो मैंने आपको बताई थी, डार्क क्लोथ है तो उस पे व्हाइट कलर का आपको बेस पहले तैयार करना है, शेड्स देनी होंगी, और अगर लाइट कलर का है तो उस पे ब्लैक कलर की शेड्स देनी होगी। फिर फाइनली आप वो कलर यूज करेंगे जो कलर आपको painting के लिए यूज करना है। तो आई थिंक आपका क्लियर हो गया होगा। मैंने सारे क्वेश्चन इस पे नहीं छोड़े हैं कि आपको कुछ भी क्लियर ना हो। थोड़ा बहुत अगर आपको डाउट रहे तभी आप कॉल करें, अदरवाइज आप मेरी वीडियो ही सफिशियंट है, उसमें बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है किस तरह से ड्रॉ करनी है। वहां आपको एक्सप्लेनेशन के साथ वो मिल रहा है, एकदम ट्यूटोरियल में सिखाया जा रहा है।
I suggest Dharmendra Singh ji का मैसेज आया, I suggest you make a team firstly choice a location so you get order delivery in one place, if possible choose a good city, there available all ladies cloth easily. ठीक है, इसके लिए ये भी बहुत अच्छा है। I have interest in stitching, stitching में भी आपका इंटरेस्ट है, I want to work with you, definitely आप कॉल कर सकते हैं, कॉल करके हमारे साथ काम कर सकते हैं। क्या मैं अपने घर से ही suit painting करके टीम में शामिल हो सकती हूँ? हाँ जी, आप घर से पेंट करके डेफिनेटली, अगर आप घर पे पेंट करेंगे तो आपको पहले मैं बता दूं, कोई भी painting अगर आपको करनी है, आप एक suit डिजाइन कर रहे हैं तो उसकी एक लेंथ होती है पर्टिकुलर, तो उस लेंथ का आपको उसका एक आउटफिट मतलब आउट स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा जिसपे आप उसको टाई कर सकते हैं। आप उसे टाई करेंगे, जैसे शायद लोकल लैंग्वेज में एक उसे अड्डा बोलते हैं, वो अड्डा आपको खरीदना पड़ेगा और वो आप अपने घर पे लगाइए, कहीं भी लगाइए, क्योंकि छोटे-छोटे जो painting करने के लिए इस तरह से गोल राउंड में जो आते हैं छोटी सी वुडन का, वो सफिशिएंट नहीं है, उससे आप नहीं बना पाएंगे। आपको एक पूरा बड़ा लेना पड़ेगा, जो अड्डा मैं बता रही हूँ आपको, उस पे आपको अपनी जो फैब्रिक है, जो क्लोथ आप ले रहे हो, उसको टाई करना पड़ेगा। वो एकदम आ, मतलब चारों तरफ से बिल्कुल स्ट्रेट टाई होना चाहिए, ताकि आप उस पर फिर painting करने लगे तो वो बीच में इकट्ठा ना हो जाए या ज्यादा ओवर स्ट्रेच्ड ना हो जाए। वो चीज भी आपको पहले ध्यान रखनी पड़ेगी। आप अपने घर से painting कर सकते हैं, पहले उसके लिए आपको अपने जो करे हुए painting डिजाइन्स हैं उनको भेजना पड़ेगा, तब हम देखेंगे कि वो painting आप किस लेवल की अभी कर रहे हैं, क्या उनको फाइनल उस पे जो हम सेल करने के लिए तैयार कर रहे हैं ड्रेस, उस पे उस painting को प्रिंट कर, पेंट करना क्या बेनिफिशियल रहेगा या नहीं रहेगा। क्योंकि जो कस्टमर्स होते हैं, देखिए, दे आर द किंग, और वो क्या चाहते हैं, वो चाहते हैं जो भी काम हो रहा है उसमें से सब में से मुझे बेस्ट मिलना चाहिए। तो आप ये देखिए, अगर आपकी painting बहुत ज़्यादा अभी इनिशियल लेवल पे है, बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, तो पहला काम है painting को इम्प्रूव करना, and then you can only join the team, otherwise it is not possible. तो पहले आप अपनी आठ सात पेंटिंग्स जो हैं वो शेयर कीजिए और उसमें आप ऐसी वीडियो बनाइए कि आप खुद painting कर रहे हैं, उससे पता चलेगा कि आप painting करते वक्त आपका जो स्पीड है वो कैसी है, आप डिज़ाइन कहाँ से सेलेक्ट कर रहे हैं उसके बारे में थोड़ा सा बता सकते हैं। इस तरह से आप अपना वो इम्प्रूवमेंट कीजिए और फिर टीम को ज्वाइन कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और कोई क्वेश्चन आप पूछना चाहते हैं तो पूछिए, बिकॉज आपके क्वेश्चंस ही आंसर देने में मुझे एक्सटेंड करेंगे कि किस तरह से आम, आपके लिए भी हेल्पफुल हो, चैनल के लिए भी हेल्पफुल हो और हमारी जो टीम हम तैयार कर रहे हैं उसके लिए भी हेल्पफुल हो।
और कोई क्वेश्चन अगर आप पूछना चाहते हैं तो वो मुझे बता सकते हैं। अदरवाइज आज का डिस्कशन हम यहाँ फिनिश करेंगे। देखिए ramp walk के क्वेश्चन आ गए हैं, painting के आ गए हैं, stitching के लिए एक मैसेज आया है, क्या आप हमें आर्टिस्ट बनीता को हैप्पी बर्थडे बोल सकते हैं? हाँ जी, हैप्पी हैप्पी बर्थडे, हमारे आर्टिस्ट का बर्थडे है आज, happy birthday to you Banita Chaudhary. आपको हमारी तरफ से बहुत बहुत विशेष। और आप, मैं ये कहूंगी कि देखिए painting का बहुत सारा मुझे यहाँ मिला है, idea maker का एक भी आया नहीं है। idea maker अगर कोई है तो वो भी आप अपना नाम बता सकते हैं। हाँ ठीक है, फिर I think आज का सेशन हमें यहाँ समाप्त करना चाहिए। और जी stitching के लिए हमें एक्सपर्टीज की जरूरत है। बनीता मैडम का मैसेज आया, stitching के लिए एक्सपर्टीज चाहिए। देखिए stitching करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। painting अगर एक बहुत अच्छी सी painting कर दी और उस ड्रेस को अगर अच्छे से स्टिच नहीं किया है तो मैं ये कहूंगी वो painting क्या, embroidery क्या, या कैसा भी ग्रेस वाला suit, suit हो, lehenga हो, plazzo हो, अगर वो ड्रेस अच्छे से स्टिच ही नहीं हुई है तो आप पहने हुए उसको इतना अजीब लगेगा कि वो फिर सारी उसकी ग्रेस है वो वहां खत्म हो जाएगी। तो पहली चीज है कि अच्छा सा आपका स्टिच होना चाहिए, वेदर it is plazzo. ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ suit ही अच्छा बनाते हैं, आप डिजाइन, designer dress अच्छा सा अगर स्टिच कर सकते हैं then you can only see कि आप हर वर्सटिलिटी जिसे कहते हैं कि you can stitch any kind of design. अभी suit है, suit में गले का अलग डिजाइन रहता है और बाजू जो है स्लीव्स है उनका अलग डिजाइन रहता है। ऐसी जो designer ड्रेस है वो तो होती टोटली डिफरेंट है, उसमें अलग अलग तरह का डिजाइन देना पड़ता है। तो यहाँ आपको देखना पड़ेगा कि किस तरह की ड्रेसेस जो हैं आप स्टिच कर सकते हैं। I think you should do futuristic painting on suit, I think you should do futuristic definitely. देखिए आप ही आइडिया दे दीजिए किस तरह का ये होगा और किस तरह से इसको मतलब बिल्कुल एकदम डिफरेंट लुक हम दे सकते हैं। मैं, मुझे ये लग रहा है कि सी डी आर ए इसको क्या प्रोनाउंस करूंगी मैं, I don't know, but अगर आप चाहते हैं कि आप हमारी idea maker team में जुड़ जाएं तो बहुत ही अच्छा है, इससे हमें और डिफरेंट डिफरेंट ideas मिलेंगे। और जो फ्यूचरिस्टिक की आप बात कर रहे हैं वो भी हम कोशिश करेंगे। देखिए पहली चीज ये होती है कि ideas जनरेट करना। देखिए आपने बहुत से लोगों को देखा होगा वो जॉब कुछ कर रहे हैं लेकिन they are frustrated to do any other thing, वो कुछ और करना चाहते हैं लेकिन they are saying the one proverb, idea नहीं है, आइडिया नहीं है। तो वो आइडिया कहाँ से आएगा? वो आइडिया आएगा idea maker से, जिसे पता है उसके आइडियाज बहुत अच्छे हैं और उन पे काम करके उनको बहुत आगे बढ़ाया जा सकता है, वही idea maker होता है। अगर आप आइडिया बहुत अच्छा सा बनाएंगे, बहुत अच्छे से ideas, idea in the sense आप हर चीज के लिए आइडिया, कहाँ से स्टिच करवाएं, कैसा डिजाइन बनवाएं, कौन सी एडवर्टीज कराएं, किससे ramp walk करवाएं, everything is included in idea making. ये एक बहुत बड़ा और वास्ट एरिया है। इवन आउट ऑफ इंडिया हम ऑलरेडी ड्रेसेस भेज रहे हैं और वो stitching करके भेजनी होती है। देखिए यहाँ मैडम ने कहा है कि जो ड्रेसेस हम यहाँ से बाहर भेज रहे हैं आउट ऑफ द इंडिया, वो ऑलरेडी स्टिच करके भेजी जाती है, उनको फ्री साइज में स्टिच किया जाता है। बाद में जो, अ, कस्टमर हैं वो अपने अकॉर्डिंग उसको, अ, ऑल्टर करवा सकते हैं। तो आप अगर ऐसा है कि stitching में बहुत अच्छे से एक्सपर्ट हैं तो देखिए जहां अभी दस tailor हैं वहां अगर ट्वेंटी टेलर्स होंगे तो डेफिनेटली वो काम बूस्ट होगा। और वैसे ही painting के लिए हैं, painting में अगर हमारे हेल्पिंग हैंड बढ़ेंगे तो अपने आप हमारा ये काम भी बूस्ट हो जाएगा। I would love to be your idea maker in your team. Definitely you can join, we are welcoming to your ideas. आप अपने आइडिया share कर सकते हैं और सेम वही चीज़ है, इस तरह के लाइव चैट में आप बता सकते हैं किस तरह के आइडिया हमें, अ, अ, अडॉप्ट करने चाहिए जिससे हमारी painting और ज़्यादा बढ़े। और, अ, डेफिनेटली, अ, हमें जो व्हाट्सअप नंबर है या डिस्क्रिप्शन में मैंने जो नंबर दिए हैं उस पे आप मैसेज करके बता सकते हैं कि क्या आइडिया आपने बनाया है, क्योंकि आपके आइडिया जिस तरह से जो painting में एक्सपर्ट है वो पांच छह painting भेजेंगे तब हमें उनकी painting का पता चल जाएगा। आप आइडियाज सेंड करेंगे तो we can get the level of your ideas. तो आप आइडियाज सेंड कीजिए कि किस तरह की painting और होनी चाहिए। मैंने आपको पहले ही आपके एरिया बता दिए। देखिए idea is not only related to painting, ideas में आपको सारी चीजें इंक्लूड होती है। The thing is, overall motto is we have to boost everything, that is our painting dresses, our embroidery dresses and our and my channel and everything, कि सब कुछ को बूस्ट करना है। फाइनल एम जो क्या होता है कि everything we should have to boost it anyhow. तो उसको बूस्ट करने के लिए हमें उसके अंदर कुछ क्वालिटी डालनी पड़ती है और वो क्वालिटी आती है आइडियाज से। अगर आपके आइडियाज बहुत अच्छे हैं तो ही हर चीज की क्वालिटी और ज्यादा अच्छी होगी और ज्यादा बूस्ट होगी।
और वो आइडियाज के एक मतलब नींव जिसे हम कहते हैं, वो नींव होती है आइडिया। अगर idea maker कोई बनना चाहता है तो वो अपने आप में एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहा है हर चीज के अंदर। आप कोई भी बिजनेस ले लीजिए, A to Z everything it includes, it based on an a single idea. अगर आपके पास आइडिया है then you can get it everything from there. और हर चीज का एक निचोड़ होता है। देखिए जैसे आप जो काम कर रहे हैं उसमें कोई भी पहलू छूटना नहीं चाहिए। अगर सारे पहलू उसके कवर हो रहे हैं देन डेफिनेटली आप ये मान सकते हैं कि हाँ अभी painting भी परफेक्ट हो गया एंड then ये stitching भी हो गया है, एडवर्टीजमेंट भी हो गया, आइडिया मेकिंग भी हो गया है and then finally ramp walking के लिए भी मॉडल तैयार हो गए हैं। तो इन सबको मिला के और फिर ओवरऑल हम कह सकते हैं कि बहुत अच्छा सा बूस्टअप हमें मिल सकता है। तो आप एक्टिवली इस चैनल में भी पार्ट कीजिए, एक्टिवली इन painting डिजाइन्स में भी पार्ट कीजिए और एक्टिवली आप अगर देखेंगे कि आ, मतलब जो क्या बोलते हैं आपकी वॉइस है, एक होती है माउथ पब्लिसिटी, यहाँ the correct word is mouth publicity. अगर आपको लग रहा है कि painting की हुई ड्रेस, आप पहले तो एक painting की हुई ड्रेस सब लीजिए अपनी अपनी इंडिविजुअल, जिससे आपको पता चलेगा कि नॉर्मल जो हम ड्रेसेस पहनते हैं वो और painting करी हुई ड्रेस के अंदर क्या डिफरेंस है। आप फुटवियर ही देख लीजिए, अगर फुटवियर एक सीधा जाके शॉप से खरीद लो देन ठीक है, आपने उसको आठ सौ नौ सौ रुपए या फिर हजार रुपए में खरीद लिया है, आपको कुछ टाइम के लिए अच्छा लग रहा है देन इट्स ओके. लेकिन अगर वो चीज सब पहन रहे हैं, वो सबको मिल रही है, लेकिन आपने उसको लिया और फिर उस पर एक बहुत अच्छा painting करवा लिया और painting भी आपने अपने इमेजिनेशन के अकॉर्डिंग करवा लिया, दी आप भी मॉडल बन सकते हैं। वेरी गुड। मेरे को मॉडल नहीं बनना है, मैं ऑलरेडी बहुत सारे काम कर रही हूँ, मॉडलिंग में मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है, नहीं तो मैं आप लोगों को नहीं बोलती कि आप मॉडलिंग के लिए तैयार होइए। और बनीता चौधरी मैम का मैसेज है, आ, ओके ये अमित के लिए मैसेज है, ठीक है। और बताइए आपकी कोई क्वेरीज है, कोई क्वेश्चन है? आप सेशन में इतने सारे लोग जुड़े और मेरे को बहुत सारे क्वेश्चंस आपने रेज किए, लेकिन मैं ये चाहती थी फाइनली कि आज के सेशन में हमें जो हमारा मोटिव हम लेके चले हैं कि idea maker और आर्टिस्ट, painting करने के लिए आर्टिस्ट और tailor और ramp walk के लिए कुछ सेलेक्टेड नाम मुझे मिले, तो वो नाम मुझे यहाँ दिख रहे हैं। ये S double E D R A, ये काफी idea maker का भी बता रहे हैं एंड stitching का भी बता रहे हैं। If you are a versatile, आप सब चीजों में अगर एक्सपर्टीज फील कर रहे हैं कि आप एक्सपर्ट हैं, तो आप अपनी सारी चीजें जो भी आप जानते हैं वो सब शेयर करके हमें बता सकते हैं। और बताइए आपकी कोई क्वेरीज हैं, कोई क्वेश्चन है तो आप वो मेरे साथ शेयर कर सकते हैं।
Otherwise I have to stop this channel here only. Uh, I'm sorry, stop this video here only. और कोई क्वेश्चंस क्वेरीज नहीं आ रही हैं मेरे पास। बनीता मैम कहाँ हैं? बनीता मैम आप बताइए, आप हमारी टीम के लिए सबसे जो एक्टिव, अ, मतलब करता धरता, या फिर ये कहेंगे हम कि, अ, इसको चलाने का पूरा श्रेय जो है वो बनीता मैम को ही जा रहा है, क्योंकि वो बहुत मेहनत कर रहे हैं, दिन रात इस काम में लगे हुए हैं। और मैं ऐसे ही पैशनेट लोगों को ढूंढ रही हूँ जो पूरा मेहनत के साथ काम करें और हंड्रेड परसेंट अपना इस काम को दें, और फिर फाइनली एक दिन देखें कि किस तरह से ये कहाँ था और कहाँ से कहाँ ये काम पहुंच गया। सार, अ, साड़ी पे भी painting हो सकती है क्या? हिमांशु, अ, आप वीडियो देखिए, मैंने अभी जो शेयर की थी उसमें lehenga भी था, suit भी था। आपने पूछा, अच्छी बात है, क्योंकि साड़ी अभी तक शायद मैंने painting करी हुई आपके साथ शेयर करी नहीं वीडियो में, तो डेफिनेटली ये डाउट आपके सा-, आपके माइंड में आना ही था। लेकिन यहाँ, यहाँ साड़ी भी painting हो रही है, plazzo भी painting हो रहा है, और, अ, lehenga और, अ, t-shirts भी आप painting करवा सकते हैं। देखिए जैसे मैंने अभी कहा था जन्माष्टमी का टाइम आएगा, राखी का टाइम आएगा, तो आप एक प्लेन t-shirt लेके और उसको painting करवाइए, राखी उस पे सुंदर सी painting करवाइए, या फिर आप, अ, जन्माष्टमी पे कान्हा जी की सुंदर सी painting करवाइए, फिर वो t-shirt पहनिए, देखिए आप कितनी एकदम अलग लुक आपको मिलेगा उसमें, क्योंकि वो आप जो ड्रेस ले रहे हैं मार्केट से, that is totally plain dress, plain white, black, green, yellow, whatever colour do you like, वो, वो कलर आपने ले लिया, उस कलर के बाद आपने उस पर painting करा के उसको बहुत अलग बना दिया। एक एज इट इज चीज लेना और फिर उसमें कुछ अपने आइडियाज डालकर, अपने इंटरेस्ट डालकर उसको स्पेशल बना देना, ये ही सबसे अलग होता है। अगर आप किसी भी चीज को अपने जो नॉर्मल है उससे अलग बना दिया आपने, तो आप हो गए ना उन सब में से बाहर। It means you can separate yourself from the crowd, आपने अपने आप को भीड़ से अलग कर लिया है। तो कुछ ऐसा करना जो सबसे अलग लगे, सबसे अलग दिखे, तभी उसकी वैल्यू बढ़ती है। अभी क्वेश्चन आया है, थैंक यू सुनीता जी, हम पूरी टीम के साथ काम करेंगे। वेरी गुड <laughs> मैडम, आप ही तो सबको इतना बूस्ट करते हैं, आप अगर बोल रहे हैं हम करेंगे तो आपकी तरफ से तो कोई भी डाउट नहीं है, आप डेफिनेटली काम करेंगे, मुझे पता है, क्योंकि हम सब मिलके काम करेंगे तभी हमारा जो painting की ड्रेसेस का हमारा मोटिव है वो आगे बढ़ेगा और सब लोग इसे देखेंगे और देखेंगे देन डेफिनेटली जो मशीन से फटाफट फटाफट जो काम हो रहे हैं उनको ना पसंद करके और जो बहुत ही मेहनत लगा के पूरे इमोशंस के साथ जो काम किए जा रहे हैं उनको वैल्यू जरूर मिलेगी। देखिए हाथ से painting करना painting वाली राखी बना सकते हैं क्या हिमांशु? सब बना सकते हैं, everything which is in your mind. आप एक सुंदर सा डिजाइन सेलेक्ट कीजिए। अगर आप नहीं कर रहे हैं तो यहाँ हमारे साथ ये डी आर एस सी ये जुड़े थे, इन्होंने कहा था ये idea maker हैं, ये हमें राखी के आइडियाज भेजिए आप। आप वो जो मैंने नंबर दिए हैं उस पे हमें राखी की दो तीन, अ, इमेज भेजिए, जिसमें से out of them, out of them we should, we will select some best, जो अच्छी होगी वो हम सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद राखी के बहुत सी painting भी, अ, करके आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी। जी हो जाएगी हिमांशु जी। हिमांशु जी को एक अच्छा सा रिप्लाई मिल गया बनीता मैम की तरफ से कि हो जाएगी painting. painting आप कुछ भी painting करवा सकते हैं सुंदर सी, आप अपनी इमेजिनेशन के अकॉर्डिंग सेलेक्ट कीजिए पहले अच्छी सी painting जो देखने में सबको अच्छी लगे और आपको भी अच्छी लगे, इस तरह की कोई डिजाइन आप सेलेक्ट कीजिए। और राखी आप एक प्लेन ड्रेस ले लीजिए, अगर नहीं लेना है तो वो प्लेन ड्रेस भी आपके लिए अवेलेबल हो जाएगी, आप अपना साइज वहां बता दीजिएगा और फिर उसमें आप वो ड्रेस जो होगी, वो सॉरी ड्रेस के ऊपर जो राखी होगी वो painting पेंट कर दी जाएगी और फाइनली आपको जहां आप रहते हो वहां पर उसको भेज दिया जाएगा। ठीक है, ये सारा काम हो जाएगा। इसमें आपको जरा भी आ, सोचने की कि कहाँ से मैं ये लूं, कहाँ से ये लूं, कहाँ से डिजाइन लूं, इस तरह की हेडेक लेना लेने का भी जरूरत नहीं है। आप सिर्फ बताइए, अभी आप अगर t-shirts पहनते हैं तो आप t-shirt पे सुंदर सी राखी बनवा सकते हैं। और सबसे बड़ी चीज, मैंने आपको आयरन करने का, t-shirt पे मैं खुद की इमेज बनवा, बनवा सकता हूँ। अभी मैडम इसका आंसर दीजिए, आप हिमांशु जी की कितनी अच्छी इमेज बना सकते हैं? वो इमेज अगर वो चाहते हैं कि मेरी ही फोटो मेरी ही इस पे हो t-shirt पे, तो वो बन जाएगी। बनीता मैम के आंसर का मैं वेट कर रही हूँ, लेकिन मैं आपको बताऊंगी कि बनीता मैम इतनी सुंदर आर्टिस्ट हैं, इतनी सुंदर ड्राइंग है उनकी, जिसमें नो डाउट हमें कोई शक नहीं होना चाहिए। तो मेरी तरफ से तो मैं हंड्रेड परसेंट श्योरिटी देती हूँ कि हिमांशु जी वो आपकी ड्रॉ कर देंगे। उसके लिए आपको अपनी फोटो भेजनी पड़ेगी। आप अपनी जैसी फोटो चाहते हैं, कैप लगा के, आ, कौन सी आपको ड्रेस अच्छी लगती है वो ड्रेस पहन के और एक अच्छी सी फोटो खींच के आप भेजिए, या फिर आपके पास पहले कोई फोटो पड़ी है वो फोटो आप भेजिए, जिससे उन्हें आपकी इमेज का पता चल जाएगा, आपकी आ, जो फेस है और पूरा मतलब उसका आपके लुक का पता चल जाएगा, आपको कितनी फोटो। देखिए मैडम का मैसेज आ गया है बनीता मैम का कि बन जाएगी, यानी कि आपकी जो वीडियो, वो जो फोटो आप t-shirt पे बनवाना चाहते हैं वो बन जाएगी। It means she is taking the hundred percent surety of it. तो आप अपनी कोई भी इमेज सेंड कर दीजिए मैडम को, और कब आपको वो ड्रेस चाहिए, राखी से पहले चाहिए, राखी वाले दिन चाहिए, उस तरह का आप ऑर्डर प्लेस कर दीजिए, आपकी ड्रेस तैयार होके आ जाएगी। और बताइए कोई और क्वेश्चंस, कोई और क्वेरीज अगर आपकी है।
कुछ और अगर हम शेयर कर सकते हैं तो वो बता सकते हैं आप। देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट चीज है ग्रुप में एक्टिवली पार्ट करना। अगर आप ग्रुप में हैं और एक्टिवली ज्वाइन करा हुआ है उसको, एक्टिवली इन द सेंस आप मेरे साथ कम्युनिकेट कर रहे हैं, then only I can extend the video for you only, कि आप काम कर रहे हैं, आप मेरे को पूछ रहे हैं, मैं आपको आपके जवाब दे रही हूँ, आंसर दे रही हूँ, तभी हमारा टू वे कम्युनिकेशन होगा। अदरवाइज मैं बोले जा रही हूँ, आपके रिप्लाई मुझे यहाँ नहीं मिल रहे हैं, तो आई डोंट थिंक कि मैं आगे बढ़ा पाऊंगी इसको। आप कोई और क्वेश्चंस और क्वेरी पूछना चाहते हैं तो बता दीजिए, और अगर आपके क्वेश्चंस सॉर्ट आउट हो गए हैं तो आप नेक्स्ट वीडियो के लिए रखिए जो क्वेश्चन है, तब जब मेरा जब नेक्स्ट सेशन होगा तब तक आपके जो भी क्वेश्चन होंगे, मैं ये चाहती हूँ आप उनको कहीं नोट डाउन कर लीजिए, और जब हमारा इस तरह का डिस्कशन चले तो आप उसमें एक्टिवली पार्ट करके और अपने हर क्वेश्चन पूछिए, क्योंकि जो हमारे मेन आर्टिस्ट हैं बनीता मैम, वो भी हमारे साथ हमेशा रहते हैं जब भी ये लाइव सेशन ऑर्गेनाइज होता है। अपना इतना बिजी शेड्यूल शेड्यूल में से टाइम निकालना भी एक बहुत ही टफ बात है। तो अगर कोई क्वेश्चन मैं आपको सही से जवाब नहीं दे पाती हूँ, तब मैं आपको पहले ये आया नेक्स्ट लाइव सेशन कब आएगा, मैं मैंने आज भी आपको शायद काफी देर पहले इन्फॉर्म कर दिया था, इसी तरीके से मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगी। और वैसे डे आफ्टर टुमारो डेफिनेटली हम एक सेशन ऑर्गेनाइज करेंगे, मॉर्निंग या इवनिंग में, जो भी टाइम बेस्ट होगा उसके अकॉर्डिंग। चलिए अभी आज का सेशन हम यहीं ख़त्म करते हैं, और thank you for all my viewers जो इस सेशन में मेरे साथ जुड़े, क्वेश्चन रेज किया और एक टीम की तरह मेरे साथ इस डिस्कशन में शामिल हुए, अपने क्वेश्चंस बताएं, अपनी क्वेरीज बताई, मुझे अच्छे अच्छे आइडियाज भी दिए। जैसे अभी हिमांशु ने t-shirt का बताया था, it is really very good कि आप t-shirt पे राखी पेंट करवाना चाहते हैं, बहुत अच्छा लगेगा। और राखी के जो कलर्स होते हैं वो नो डाउट बिल्कुल बहुत अच्छे से कलर वो यूज करने होते हैं, और वो अलग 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 कलर यूज करेंगे तो वो बहुत अच्छा ग्रेस देगा। चलिए ठीक है, सेशन समाप्त करते हैं यहाँ पे, और नेक्स्ट सेशन के लिए आप वेट कीजिए, अगले सेशन के लिए मैं भी वेट करूंगी, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आप लेके आएंगे। Bye guys.